Next problem, in the given figure what is the reading of spring balance. ये एक spring balance है हमारे पास और हमें पूछा गया है कि इसकी रीडिंग कितनी होगी। तो सबसे पहली चीज, spring balance की रीडिंग हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? सिंपल है, हम क्या करेंगे, इस स्प्रिंग में टेंशन कैलकुलेट कर लेंगे, जो टेंशन की वैल्यू आएगी वही इसकी रीडिंग होगी, है ना। तो चलिए उसमें टेंशन कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। यहां पे एक किलोग्राम का ब्लॉक है तो इस पे mg किधर लगेगा, नीचे की तरफ 10 न्यूटन। ये इस स्ट्रिंग और ये मास सिस्टम को नीचे की तरफ खींचना चाहेगा इस डायरेक्शन में 10 न्यूटन फोर्स के साथ, ये 10 न्यूटन एक्सटर्नल फोर्स है। ठीक इसी तरीके से यहां पे 10 न्यूटन ऐसे लगेगा, ये 10 न्यूटन इस सिस्टम को इस डायरेक्शन में ऐसे खींचना चाहेगा, ठीक है। तो दो एक्सटर्नल फोर्स है हमारे पास, एक ये 10 न्यूटन जो कि इसको इस डायरेक्शन में खींचना चाह रहा है और ये दूसरा 10 न्यूटन जो इसको इस डायरेक्शन में खींचना चाह रहा है। लेकिन दोनों ही फोर्स मैग्नीट्यूड में बराबर हैं। अगर दोनों ही फोर्स मैग्नीट्यूड में बराबर हैं तो हम कह सकते हैं कि ये सिस्टम ना तो इधर एक्सलेट करेगा और ना ही इधर एक्सलेट करेगा। तो ये सिस्टम जो हो जाएगा वो किसमें हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में हो जाएगा, है ना। तो सिस्टम हमारा क्या है, इक्विलिब्रियम में। अब अगर इस एक किलोग्राम वाले ब्लॉक की हम एफबीडी ड्रॉ करें तो यहां पे कौन सा फोर्स, 10 न्यूटन, यहां का टेंशन हमने टी मान लिया, चलिए तो यहां का टेंशन टी, और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो ये 10 न्यूटन, तो ये भी कितना होना चाहिए, 10 न्यूटन होना चाहिए। तो हम ये समझ गए कि यहाँ का टेंशन कितना है, 10 न्यूटन। अब ये जो पुल्ली है उसको हम आइडियल मान रहे हैं। हमें कैसे पता कि ये पुल्ली आइडियल है, क्योंकि कुछ दिया नहीं हुआ है, बाय डिफॉल्ट हम इसे आइडियल ही मानेंगे। अगर ये आइडियल है तो पूरे स्ट्रिंग में टेंशन क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। तो यहाँ का टेंशन अगर 10 न्यूटन है तो यहाँ भी टेंशन कितना हो जाएगा, 10 न्यूटन ही हो जाएगा। अगर टेंशन 10 न्यूटन है तो इसकी रीडिंग भी कितनी हो जाएगी, 10 न्यूटन ही हो जाएगी।